नमस्कार दोस्तों सुआगेता आप सभी का मेरे यूटूब चैनल जीके पाट साला में दोस्तों आज हम बात करेंगे राजनिती विज्ञान का जो आधोनिक दर्ष्टिकोन है उसके बारे में इससे पहले प्रमप्रावगत दर्ष्टिकोन हम पढ़ चुके हैं तो आधोनिक दर्ष्टिकोन में क्या कैसे इसके सुरवात इसके बारे में देखते हैं तो सबसे पहले देखते हैं इसका अर्थ दिते विश्वयूद के बाद राजनिती सास्तर में कुछ आमूल चूल परिवर्तन हुए थे तो आमूल चूल परिवर्तन मतलब है कि एक तरह स परिवर्तन होते हैं तो आमुल चूल परिवर्तन हुए जिसके करण मुले सापक्स and hours और जो संस्तागत और जो ऑपचारिक अद्यन वहने पढ़ा था प्रभ मॉले यो सत्ये इंतर संस्तागत और फॉर्मल्टी एक तरह से संबन्द थे तो उनके स्थान पर देगो मुले निर्पेक्स तथा अनौपचारिक अधेनों पर बल दिया गया मुले निर्पेक्स यानि तथे और तक्नीक का ज़्यादा समावेश किया गया मुल्यों को छोड़ दिया गया फिर बाद में जब उत्तर वेवारवाद आया वेवारवाद ने मुल्यों को छोड़ दिया था बाद में उत्तर वेवारवाद आया तो इसने वापस मुल्यों को क्या किया था समावेश किया था लेकिन जो आधोनिक दश्टिकोन की बात करें तो इसने क्या जब मुल्यों को एक तरह से नेगलेट करके क्या नया अध्यन शुरू किया था अनौपचारिक अध्यनों पर बल दिया अर्थार्थ संस्तागत अध्यनों की जगादे को क्या किया इन्होंने राजनेतिक व्यवस्ता यानि राज्य और सरकार की जगादे को कौन कौन चीज़े आ गई सक्ती सक्ता परभाव निर्ने निर्मान निति निर्मान वैदता राजनेतिक विकास राजनेतिक आधुनिकरन राजनेतिक संस्कृति राजनेतिक अभिजन राजनेतिक समाजिकरन इत राजनेती का अध्यान था यहां फिर देखो संस करती भी आ गई पिर समाज भी आ गया पॉलिटिकल डेवलप्मेंट जो आधुनिक चीज़ें वो नीती निर्मान नीती शियों से संब्मन दे जो समाज सातर है वो भी चीज़ें आ गई यानि अंतर सास्त्रियता इन्होंने स् अध्यन प्रणेती वीज्ञान चेतर क्या हो गया फिर और ज़्यादा बड़ा विश्तरित हो गया तो यह था आधुनिक दर्ष्टिकॉन यानि जो प्रमप्रागत जो संस्तागत अध्यन था उसको छोड़कर इसने क्या किया जो लग जो चीज़ें जीजों राजनितिक व स्वेल तो आप सो यह तो पता, यह चार्ल्स मेरियंठ डेविड इस्टन यह तो जो सिकागो विश्श भ्याले की, जो त्री क्या है आधुनिक दर्ष्टिकॉन के समर्तक है इसमें जो कई है न सिद्नि वर्भा है लूशिन पाई है यह है जो आधुनिक विचारक है हमने उसमें पढ़ाता जो राजनिति दर्ष्टिकोंन था, उसका एक्तम विप्री था, वो कया है, आधोनिक दर्ष्टिकोंने, तो सबसे पहली बात आती है, अध्यन चेत्र में व्यापक्ता एवं गुनात्मक परिवर्थन देखो परंपरागत में क्या था परंपरागत में था संकिन और संकुचित अध्यान था तो यहां इसमें क्या व्यापकता आएगी यानि अध्यान शेतर में क्या क्या गेर राजनेतिक तत्वों को सामिल किया गया मनुष्य क्या है गेरा नितिक तक तो जैसे उसके समाज भी उसको प्रभावित करता है आर्थिक इस्तेतियां प्रिस्तेतियां आर्थिक प्रयाओन प्रभावित करता है सांस्कृतिक प्रयावन बोगोलिक प्रयावन ये सारी चीजे भी क्या उसको प्रभावित करती है तो इनका अध्यन क्या इसके उपर भी क्या बल दिया गया फिर दूसरी चीज आती है अंतर सास्त्री अध्यन पर बल तो अंतर सास्त्रिये को हम अंतर अनुसासनात्मक भी कह सकते हैं अंतर अनुसासनात्मक सास्त्रिये मतलब सब्जेक्ट से सम्मन्द है इसका तो अंतर सास्त्रिये दर्ष्टिकोंड क्या कहता है देगो इस दर्ष्टी कोण के अनुसार जो राजनेती विज्यान है उसका अन्य समाज विज्यान है उनके साथ क्या है अध्यन करना चाहिए आधुनिक विचार के हैं उन्होंने राजनेति विग्यान का जो अध्यन है वो अन्य समाज विग्यानों के संदरब में करने पर बल दिया था क्योंकि इन लोगों का मानना था कि अगर व्यक्तिका राजनेतिक विवार है मनुश्य का जो राजनेतिक वेवार है वो सांसकर्तिक बोगोलिक जो प्रयावरन है जो नेतिक प्रयावरन है उनसे भी क्या है प्रभावित होता है तो अगर हम सब चीजों को मिला कर चलेंगे न तो अपने अध्यन में क्या आजाएगी समगरता एकता आएगी तो ये अंतर सास्त्री अध्यन पर बल दिया था ये भी सिद्धान की क्या है मुख्य विस्षिस्त है तीसरी चीज़ आती है राजनेतिकी वेवारवादी व्यक्या वेवारवाद से मतलब है कि माननों के वेवार के अध्यन के उपर इन्होंने क्यात किया था ज़्यादा जोर दिया था इन्होंने ये कहा था कि संस्ताओं का अध्यन करोगे ना संस्ताओं के अध्यन से कुछ नहीं होने वाला व्यक्ति का अध्यन आपको करना चाहिए आधुनिक विचारक क्या है मानों के वेवार में नियम मित्ता खोजने पर बल देते हैं एक तरह से देखा जाये तो यह possible है नहीं चीज लेकिन जो आधोने की विचारक है वेवार में नियम मित्ता खोजने ताक कि क्या करें एक particular सिदान्त निर्मान किया जा सके और राजनेती विग्यान को क्या है विशुद विग्यान बनाया जा सके भाई निशित वेवार का अध्यन करोगे उससे कुछ ना कुछ नियम या सिदान्त निकल के आएंगे और यही क्या है इनकी मुखे विशुद विग्यान बनाने पर जोर दे रहे थे फिर चोथी चीज आती है मुले निर्पेक्स अध्यनों पर बल देखो वैसे मुले निर्पेक्स मुले निर्पेक्स कहां तक ही सिमित रहे गया था शिर्फ वेवारवाद तक ही तो ये विवारवाद तक की बात चल लिए उसके बाद मूले किया है वापस समाहित कर लिए गये थे जो उत्तर विवारवाद आया था उसमें तो मुल्य निर्पैक्स अध्यन की बात करें तो आधुनिक वीचार कि ने किया तत् relies ओर मुल्यों को किया अलग-अलग करने पर बलते दिया था जो चार्ल्स मेरियम वगरे थे इननोंने क्या चाहना थोओध द्याग दिया था चाहते थे विशुद विज्ञान तो इन्हों ने क्या कि या तठ्ठो की उपर आधारित अध्यन को आगे बढ़ाया जिससे जो निशकर्स निकले ना वो क्या हो विश्वस नियों कि विश्वस नियता आ सके उसमें तो अब विश्वस नियता देखो कब आ सकती है कि अगर हम अपने मुल्यों को मुल्यों को अध्यन में सामिल नहीं करें तो विश्वस नियता आ सकते क्योंकि परतेख व्यक्ति के मुल्य क्या होते हैं तो जब भी वो कोई अध्यन करेगा तो अध्यन में निश्चेती क्या है उसके मुल्यों का समवेश पर्मानेंट होना ही होना है तो इसका मतलब अगर आपका अध्यन वो अगर फैल हो जाता है तो फैल हो जाता है का मतलब है क्या है कि आपने जो शिदानत दिया उसमें आपने फिनी नीजी मानेताएं प्यों मुल्य yeah उनका उन्ले ज्यादा यह से एक तो वस्तुनिष्ट वस्तुनिष्ट था में ज्यादा विश्वस नियता रहती है उसे कोई भी व्यक्ति चेक कर ले नंबर 11 आ रहे हैं तो 11 यह आएंगे लेकिन अगर निमंदात्मक पर्शनों की बात करें तो वहां क्या अलग टिचर अलग परकार से नंबर देता है को टियकर 20 में से 15 नंबर देता है कोई टीचर 20 में .... और सबसे बड़ी बात किसी की ऄ़िला नहीं मिलती है यानी उत्तर भी अलग अलग लेकिन है टिचर के ओपरड़ेंड है तो का मतलब यह था कि राजदेती विज्ञान को ज़्यादा विश्वसनी कैसे बनाया जा सके उनके नियम और कानूनों को फिर पांत वीची जाती है राजदेती विज्ञान की स्वाहित्ता हुए मुलिकता पर बल कि राजदेती विज्ञान तो क्या एक 77 विशे हैं और इसकी ज बात करें लिए प्योर साइंस बनाना चाहते थे इसको और विग्यानिक अध्यनों पर बल कि इनका ये माना था कि जैसे विग्यानिक अध्यनिक है सबसे पहले हम करते हैं समश्या का चैन चैन कर लिया फिर उससे समझी जो तथे और आंकड़े हैं उनका संग्रह करते हैं आंकड़े जुटाते हैं आंकड़े जुटाने के बाद जो तकनीक है अपनी तकनीक या जो उपकरण है उसकी सायता से हम इन तथ्यों का क्या करते है निस्कर्ष निकालते है और निस्कर्ष निकालने के बाद क्या हो जाता है सिदान्त निर्मान ये है वेग्यानिक पदती तो इनके पास क्या थी वेग्यानिक पदती के उपर इन्होंने ज्यादा जोड़ दिया था और जबकि जो विशेश नहीं थी अब बात करते हैं राजनीतिक जो आधुनिक दर्ष्टिकोन उसका विकास प्रगार से हुआ है तो वैसे तो राजनीतिक दर्ष्टिकोन का विकास है वो 20 वी सदी के प्रारम में दर्ष्टिकोचर होने लगे थे इसके विचार आने लगे थे उसी समय जैसे वाल्टर बेजवोट है इंपोर्टेंट है यह ध्यां रखना थोड़ा वाल्टर बेजवोट ने अपनी पुस्तक थी इंग्लिस यह नहीं है इनको सुनोती थी और कहा कि मद्यम वरग है वह क्या एक चुल में सत्ता है इसके बाद वुड्रो विल्सन यह पुस्तक का नाम द्यान में रखना इंग्लिस कंस्टिटूशन वुड्रो विल्सन ने अपनी पुस्तक कॉंग्रेशनल गर्वर्वेंट में कहा कि स प्रेशनल गोवर्मेंट लिखी थी इन्होंने फिर आते हैं जैम्स ब्राइस जैम्स ब्राइस ने अपनी पुस्तक थी अमरीकन कॉंस्टिटूशन उसमें लिखाता कि संस्तागत और ओपचारिक अध्यन क्या है निर्थक है इन्होंने पहले बता दिया कि जो आप अध्यन अध्यन करने पर बल दिया अब देखो यहां वह चीज आजाती अंतर सास्त्रियता कि यानि दूसरे विश्यों के साथ संबन्द इस्तापित करके मनोविग्यनिक अध्यन पर बल दिया मतलब एक तरह से कहा है राजनीति में साइकलोजी लेकर आगे हुमन नेचर इन पॉलि ग्राम वाले सी थे और का कि राजनितिक अध्यनों में कहा है मनोविग्यान का परियोग भी करना चाहिए तो यह ग्राम वेलेस कहते हैं कि राजनितिया उसमें साइकलोजी का परियोग भी कहा है करना चाहिए इसके बाद आर्थर बैंटले इन्होंने अपने पुस्तक समूह सिदांत का परतिपादन किस ने किया आर्थर बैंटले और इन्हों ने बताए कि मनुष्य के जो राजनितिक वेवहार उसको समूह भी परबावित करता है कि कई बार क्या होते हैं अकेले होतें लेकिन भीड होती है ना भीड तंतर है जैसे मोब लिचिंग की गठनाएं होती है वो किस कारणा से होती है भीड क्या भीड को कोई उक्सा देता है और उससे क्या है फिर यह वाली गठनाएं हो जाती है यानि अकेला जी यहां इसमें कुछ नहीं अब देखो वह समुए करता है वह समुए ही प्रभावित करता है उसकी दिमाग में इसे विचार दानें पेदा कर देता तुरंत हो अनदे स्पॉट की भीड से क्या है फिर वो उकसा जाती है यह समाज समुए एक बहुत बड़ा समुए बन जाता है लोगों का और फिर कहा है उनके विचार सब क्य जाते हैं वह और भोटेंट यह और इस चीज को क्या करता है है नहीं है टोड़ करते तो उसमें क्या है एक पर्टिकुलर समूह बन जाता है तो वह समुए क्या करता है वैस सब खराब नहीं है कुछ अच्छे भी है लेकिन कुछ क्या है समुए कैसा बन जाता है जो ऐसी चीजों को क्या है गटनाओं को अदेता है इसके बाद बात करते हैं सिकागो विश्विदाले देखो शिकागो विस्विदाले वेवारवादी राजनेती का गड़ है अमरीका के इस विस्विदाले को वेवारवादी राजनेती का गड़ कहते है चैंज कर ले ना इसको थोड़ा वेवारवादी राजनेती का गड़ कहते है और जो चाल्स मेरियम हैन को वेवारवाद का जनक भी कहते हैं या बोधिक पिता भी कह सकते हैं अब चार्स मेरियम ने अपनी परशित फुस्तक न्यू एस्पेक्ट्स और पॉलिटिक्स यानि राजनिती के नए आयाम 1925 में लिखा कि प्रमपरवादी जो अध्यन है वो अपनी सार्थक तक हो चुके हैं और शिदांत नि आपारमपरिक जो अध्यन परनाली चल रही थी उसको कहा कि वह हमने पहले बात उसमें करी थी कि जब देटेवी से यूदुहतार उसमें इनको आमंत्रेत नहीं किया गया था यह उत्तर व्यवारवाद व्यवारवाद भी हमने पड़़ रखा है तो इन्होंने फिर क्या कह अब हमें क्या है वेवारवादी बदना पड़ेगा तो शिकागो विजो फिदाले की तर् estr कि मुर् sevente by यह समिट है चाल्स मेरियम है और है राड लासवेल पिवी स्मिट चाल्स मेरियम और हैं लासवेल शना आता है कि बार बाद में क्या होता यह १ ह१ लार्ट मेरियम की मरथ्यू पार एक को स्टनसों आ जाता है इस्टन भी आता है फिर एड़न्ष ईוש बिखूँ उनने बात करी थी नँए हिरालसेलं भीका है साइकों किया ता वाले इसने किया था तो निइसे कियाता तो पॉस्तक साइकोपेथोलोजी पोलिटिक्स में राजनिती पर मनुवग्जान के परवाव का उलेक खिया और उन्ने अपनी रचना कौन, क्या, कब, कैसे प्राप्त करता है इसमें राजनिती सास्तर परभाव सालियों का अध्यन बताता है कि राजनिती सास्तर में जो परभाव सालिय है और उनका परभाव है उनके अध्यन को क्या है इसमें बताये गया है पुस्टक भी कर्ंट मीणिंग उब भीविरियूलिज्म में विवर्वारवाद की आठ मानेटा हूं त की व्यक्तिक राजनेसि का अध्यिंग करुछ यह और इसके उपर शिदां निर्मान किई तरुमिय। कि आप मनुष्य के विवार का ध्यन करके एक पर्टिकुलर्स क्या कर सकते हैं नियम बढा सकते हूं देखो डेवीड की इसके लवाँ एक बुक और थी करन्ट मेनिंग ओप विविवरलिविस्म के अतिरिक एक थी पॉलिटिकल सिस्ट्म पॉलिटिकल सिस्टम में इन्होंने बताया था कि राजनितिक विवस्ता पॉलिटिकल सिस्टम में जो आगत निर्गत मोडल हमने पढ़ा था पहले उसमें पका था कि जो राजनितिक विग्यान है वो क्या है राजनितिक वेस्ता जो पोलिटिकल सिस्टम है उसी का क्या है अदेन है तो फिर उन्हें ने ये कहा कि वेवार का अदेन कर रहोगे तो फिर उससे के हम नियमेता हैं को सकते हैं उससे के अधार पर गया एक सिद्धानतों का क्या निर्मान कर सकते हैं अब आते ही राजनितिक दर्श्टिकोंड के नुसरा राजनिती विग्यान की परीबास है तो परीबास है देखो क्या कहती है सबसे पहली परीबास है राजन पर देती हैं उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे थैंक यू दोस्तो जय हिन जय भारत